आज आज हम एक नई cake की आइसिंग करते हैं। cake को क्रम कोट करके फ्रिज में रख दिया था। अब ये देखिए फ्रेंड्स, हमने लीफ नोज़ल लिया है मीडियम साइज़ वाला और उसको रेड कलर की क्रीम, रेड मीन्स की आ, हल्का है और इस तरह से आपको जो कलर पसंद हो वो ले सकते हैं। और इसके साइड को पूरा इसी तरह से हमें कवर कर देना है। तो पूरे cake के साइड को मैंने इस तरह से कवर कर दिया था, वो इस तरह से दिख रहा था। अब हम इस पर फ्लावर बनाएंगे। तो ये नोज़ल हमने लिया है, इस नोज़ल से हम बीच बीच में कहीं कहीं फ्लावर जो है वो बनाएंगे। तो वो मैं आपको दिखाती हूँ। यहाँ देखिए फ्रेंड्स, बस इसे हमें राउंड इस तरह से घुमाना है प्रेस करके। और इसको हमें, ये दो पाउंड का cake था तो इसको हमें थोड़ी दूरी दूरी पे बनाना है क्योंकि हमें आधा ही फ्लावर जो है कवर करना है। तो यहाँ देखिए फ्रेंड्स, मैंने तीन फ्लावर अभी बनाया और एक फ्लावर मैं बनाऊंगी इस किनारे पे। तो ये नोज़ल का जितना फ्लावर बनाना था वो हो गया। अब ये हमने ऐसे ही पाइपिंग बैग में पर्पल क्रीम लिया है और जगह जगह पे देख रहे हैं कि मैं डॉट कर दी हूँ क्योंकि यहाँ पे भी मुझे फ्लावर बनाने हैं और कोई रोज़ नेल का हेल्प नहीं लेंगे इसके लिए हम। तो ये नोज़ल सनफ्लावर नोज़ल है फ्रेंड्स। तो इस नोज़ल से फ्लावर जो होते हैं ना बहुत ही अच्छे बनते हैं और विदाउट रोज़ नेल का आप बस पेटल्स जो है इस तरह से प्रेस करके आप खींचते जाइए। देख रहे हैं फ्रेंड्स, ये बिल्कुल अलग तरह का फ्लावर दिख रहा है ना। तो ये जहाँ जहाँ मैंने डॉट रखा है ना वहाँ वहाँ इसी तरह का फ्लावर जो है हमें जितना जगह है उसके अकॉर्डिंग इस फ्लावर को उतना ही बड़ा हमें वहाँ पे बनाना है। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, एक फ्लावर तो बन गया। अब दूसरे डॉट पे भी सेम उसी तरह से पहले हम पेटल को इस तरह से जिस तरह से मैं दिखा रही हूँ रख के आपको कवर करना है। छोटे फ्लावर्स भी बना सकते हैं, बड़े फ्लावर्स भी बना सकते हैं। और फ्रेंड्स, इस तरह की cake icing के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन प्रेस कर दीजिए क्योंकि मैं अक्सर cake के आइसिंग से रिलेटेड वीडियोस भी डालती रहती हूँ, cake की वीडियो भी रहती है फ्रेंड्स। तो यहाँ जितने भी मैंने पर्पल कलर के डॉट्स जो रखे हुए थे उस पर मैंने इस तरह से फ्लावर जो है वो बना लिए हैं। cake जितना कलरफुल होता है ना वो उतना ही खूबसूरत दिखता है। तो यहाँ सभी फ्लावर्स जो है इसी तरह से हमें बना लेने हैं। जहाँ छोटे फ्लावर की नीड है वहाँ छोटे फ्लावर बनाएंगे और जहाँ बड़े फ्लावर की नीड है वहाँ पे हम बड़े फ्लावर बनाएंगे। तो ये फ्लावर तो बन गया फ्रेंड्स। पर्पल कलर वाले फ्लावर्स तो मैंने पूरे बना दिए हैं। अब उसी नोज़ल से फ्रेंड्स देखिए नीचे साइड में हम तीन तीन पेटल्स जो है साइड में बना देंगे। तो इसी तरह से नीचे साइड का भी कवर जो है ना हम कर लेंगे। आपको थोड़ा सा डीप यदि चाहिए होगा तो आप थोड़ा सा डीप कर लो क्योंकि ये आ, पर्पल कलर है और क्रीम में जाने से वो उतना डीप नहीं हो पाता फ्रेंड। तो यहाँ देखिए <coughs> उसी नोज़ल से मैंने साइड को भी कवर किया है, बॉर्डर को छोटे छोटे पेटल्स बनाए हैं, दिख रहा है फ्रेंड्स। तो इसे भी हमें पूरा उसी तरह से कवर कर लेना है। और वाकई में cake बहुत ही खूबसूरत लग रहा था क्योंकि पूरा कलरफुल था फ्रेंड्स। तो यहाँ ये हो गया फ्रेंड्स। अब हम क्या करेंगे कि ये हम एक नोज़ल लेंगे और नीचे का बॉर्डर जो है छोटे छोटे डॉट्स जो है हम देते जाएंगे और पूरे बॉर्डर को उसी से हम रिकवर कर लेंगे। और इसी नोज़ल से फ्रेंड्स छोटे छोटे डॉट्स देखिए, मैं जहाँ पे जगह खाली लग रहा है तो थोड़ा थोड़ा करके उस डॉट को पर्पल कलर का ही डॉट जो है हम रखेंगे। और यहाँ पे अब जो जगह खाली है इसे भी अब थोड़ा सा डीप कलर देंगे। तो ये ट्विस्टेड नोज़ल है फ्रेंड्स और उससे हम बनाएंगे रोज़। इसका मैं ऑलवेज़ मैं वीडियोस में जब आइसिंग डालती हूँ तो इस नोज़ल का यूज़ मैं आपको बताती हूँ। ऐसे मैं इस नोज़ल का नंबर भी आपको मेंशन कर दूँगी डिस्क्रिप्शन में कि कौन सा नोज़ल है। अब ये ग्रास नोज़ल हमने लिया है और ये जो पर्पल कलर के फ्लावर बनाए हैं ना पेटल्स वाले, उसमें हम येलो कलर का ग्लास नोज़ल से बीच का पोर्शन जो होता है ना सेंटर, जो फ्लावर्स के सेंटर होते हैं वो मैं बना दूंगी। तो देखते देखते देख रहे हैं ना फ्रेंड्स कि cake कितना खूबसूरत लग रहा है। और ये कुछ येलो फ्लावर पे हमने रेड कलर के पर्ल रख दिए हैं। येलो रेड का कॉम्बिनेशन बहुत ही खूबसूरत होता। और हमने रेड वाले फ्लावर पे वाइट कलर के पर्ल रख दिए। ये सभी एडिबल है फ्रेंड्स, इसे आप अपने मन चाहे पर्ल से सजा सकते हैं और cake को आप जितना सजाए cake उतना ही खूबसूरत लगता है। तो यहाँ देखिए फ्रेंड्स, ये cake ऑलमोस्ट बन के रेडी हो चुका है और ये मेरी बेटी के बर्थडे का cake है और फटाफट में मुझे इसे बनाना था। और ये पर्पल कलर के कुछ पर्ल्स और छोटे-छोटे मोती जो है हमने।